दोस्तों आज की कहानी है ननद रानी छुट्टियों में टपक जाती है। चलो दोस्तों कहानी को शुरू करते हैं। मोनिका का इस साल छुट्टियों में मायके जाने का मन ही नहीं कर रहा था, पर बच्चों की जिद के आगे हार कर उसने प्रणव से कहकर टिकट बुक करवा दी। बार बार उसे पिछले साल जब मायके में थी तो अपनी भाभी के कहे शब्द याद आ रहे थे। मोनिका जब किसी काम से अपनी भाभी नीलम के कमरे में गई थी तो वो अपनी मम्मी से फोन पर बात कर रही थी। क्या बताऊं आपको मम्मी, छुट्टियां भर अपनी ननंद जी की हुजूरी करते रहो, दीदी तो एक महीने के लिए आ जाती हैं रहने और मेरी छुट्टियां बर्बाद हो जाती हैं। चलो शाम को आती हूँ आपसे मिलने, बाय। फोन बंद कर जब नीलम मुड़ी तो मोनिका को देख कर सब पका गई
और वहां से नजरें चुराते हुए किसी बहाने से चली गई। मोनिका भी बिना कुछ बोले वहां से आ गई। परंतु इसी बात से वो इतनी बेचैन थी कि हर साल की छुट्टियों का इंतजार करने वाली मोनिका को इस साल मायके जाने का मन ही नहीं हो रहा था। बस बच्चों की खुशी की खातिर जो बच्चों की जान नाना नानी में बची थी, मोनिका जाने के लिए तैयार हुई। मोनिका बच्चों को लेकर मायके पहुंची तो देखा कुछ सूटकेस पैक हुए रखे थे। मम्मी ये किसका सामान है, कौन कहाँ जा रहा है? मोनिका ने अपनी मम्मी से पूछा। बेटा ये नीलम का सामान है, एक हफ्ते बाद वो भी अपने मायके रहने जा रही हैं।
पर मम्मी नीलम भाभी का मायका तो इसी गली में है और जहाँ तक मुझे पता है वो तो अपने मायके लगभग रोज आती जाती रहती हैं, पर ऐसे सामान लेकर रहने नहीं। फिर हाँ बेटा वो मैं तुम्हें बताना भूल गई, दरअसल नीलम के पापा का ट्रांसफर हो गया है और वो लोग मुंबई शिफ्ट हो गए हैं। अब तो बस बच्चों की गर्मी की छुट्टियों में ही इसका भी आ जाना हुआ करेगा, और जब इतनी दूर जाएगी तो महीने भर तो रहकर आएगी ही। वो तो तू आ रही थी तो एक हफ्ते बाद ही टिकट बुक करवाई। नीलम ने खुद कहा कि वो तुम लोगों के साथ थोड़े दिन रहकर फिर मायके जाएगी। इसी बात को बताकर मोनिका की मम्मी वहां से चली गई। मोनिका ने जब नीलम की तरफ देखा तो नीलम बोली, दीदी मुझे माफ़ कर दीजिए, बिना सोचे समझे आपके बारे में गलत सोचा। आज जब मेरा मायका इतना दूर हो गया तब जाकर आज मायके में रहने की बेचैनी और अहमियत समझ आई। आज तक जब भी मन किया अपने मायके पहुंच जाती थी, पर आज जब मायके जाने के लिए छुट्टियों का इंतजार करना पड़ा तब जाकर आपकी स्थिति समझी। आज मायके जाने की खुशी ही अलग महसूस हो रही है। दीदी, ये आपका मायका है और यहाँ पर रहना आपका पूरा अधिकार है। प्लीज दीदी, अपनी छोटी बहन समझकर इस नादान भाभी को माफ कर दीजिए। मोनिका ने नीलम से कहा। इतनी आसानी से माफ नहीं करूंगी, पहले शॉपिंग पर साथ चलना पड़ेगा। यह सुनकर नीलम बोली, जी दीदी, कहते हुए मुस्कुराकर मोनिका के गले लग गई। एक बेटी के लिए मायके जाने का मोह कभी भी कम नहीं होता। ऐसे में यह दी कुछ अनसही बातें कान में पड़ जाए तो रिश्तों में एक गांठ सी पड़ जाती है। नंदों का अपने मायके पर पूरा अधिकार होता है। बस थोड़ी सी आपसी समझ से यह रिश्ते सुलझी तारों जैसे खूबसूरत बने रह सकते हैं। दोस्तों, ऐसी भी भाभियां बहुत होती हैं जो अपनी नंदे मायके आती हैं तो उन्हें तकलीफ होती है। ऐसी भाभियों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, क्यों अपनी नंदों के मायके आने पर उन्हें बुरा लगता है? क्या वे मायके नहीं जाती? वैसे ही आपका मायका होता है, वैसे ही उनका भी मायका होता है। इसलिए अपनी नंदे मायके आए तो खुशी खुशी उनके साथ रहना चाहिए। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे।